हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकिता आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वागत करती हूँ आपका Magnet Brains Hindi पर, जो आपके लिए लेकर आता है high quality education with so many top courses, जैसे सीबीएसई बोर्ड है, यूपी, mb, बिहार बोर्ड है, यानी क्लास सेवन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के लिए अब ये सभी बोर्ड्स अवेलेबल हैं, सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी आपको अब उनके लिए कुछ भी पे नहीं करना है। यानी स्टूडेंट्स बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए, आपको ज़रूर इसका एडवांटेज उठाना चाहिए। इसके अलावा अगर आपको ई नोट्स या ई बुक्स चाहिए तो उनके लिए लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, आप वहां चेक कर सकते हैं। अब इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बाद हम देखते हैं कि आज हम क्या करने वाले हैं। हम आपकी बुक First Flight का चैप्टर जो है, जिसकी पोम the trees, इसका आज हम करेंगे summary. I hope students इसका एक्सप्लेनेशन भी आपने ज़रूर देखा होगा। बहुत ही अच्छी पोम है और बहुत ही मीनिंगफुल पोम है। अब अगर एक्सप्लेनेशन नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखिए ताकि summary को समझने में आपको और भी ज़्यादा आसानी हो। और अब summary समझने के लिए क्विकली हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि इस पोम को लिखा किसने है। इसे लिखा है एड्रियान रीच ने, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग राइटर रही हैं और वो एक किस्म की रेडिकल पोएट थी, वो फेमिनिस्ट भी थी। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ आप लोगों के लिए, वो एक फेमिनिस्ट राइटर थी और एक रेडिकल पोएट थी। रेडिकल पोएट का मतलब होता है एक इस किस्म की, yes, radical poet, feminist poet. Feminist का बेसिकली मतलब होता है कि महिलाओं को लेकर बात करना, उनका पॉइंट ऑफ व्यू बताना, या महिलाओं की जो भी समस्या हैं या जिस भी तरीके से उन्होंने अपनी लाइफ में स्ट्रगल्स झेले हैं उनके बारे में बताना, बात करना और वो पॉइंट ऑफ व्यू दुनिया के सामने रखना, तो वो एक फेमिनिज्म, वो फेमिनिस्ट कहलाते हैं। और जो इन पर कविताएं लिखते हैं उन्हें फेमिनिस्ट पोएट्स कहा जाता है। इसके अलावा रेडिकल पोएट क्या होते हैं, एक्सप्लेनेशन के दौरान भी मैंने आपको इसका मीनिंग बताया था, summary के दौरान भी जल्दी से समझा देती हूँ। रेडिकल पोएट वो पोएट होते हैं जो अपनी कविताओं के माध्यम से या कोई भी राइटर जो अपने आ, जो भी उन्होंने लिखा है अपनी राइटिंग के माध्यम से कुछ भी एक क्रांतिकारी बदलाव लाने की एक हिम्मत रखते हैं, या इस तरीके की एक बात या इस तरीके के मुद्दों को डिस्कस करते हैं अपनी पोएट्री के थ्रू, या अगर और किस्म का राइट राइटर वो लिखते हैं जैसे एसेज या स्टोरीज़ या नॉवेल्स इवन, तो उन्हें रेडिकल राइटर्स ही कहा जाता है। और कवि जो होते हैं इस तरीके के उन्हें कहा जाता है रेडिकल पोएट्स। तो एड्रियान रीच जो हैं वो अपनी पोम्स के थ्रू इस तरीके के मुद्दों पर बात करती हैं जो बहुत ही ज़्यादा मायने रखते हैं, और इस तरीके के मुद्दे जो आम तौर पर लोगों के दिमाग में नहीं आते, उन्हें एहसास नहीं होता उन चीज़ों का। अब चूंकि वो एक फेमिनिस्ट और रेडिकल राइटर दोनों ही रही हैं, पोएट रही हैं बेसिकली, तो वो अपनी पोएम्स के थ्रू जो महिलाएं हैं उनके बारे में बात करती हैं। तो ये अपने आप में फेमिनिज्म तो है ही, इसके अलावा रेडिकल इसलिए हो जाता है क्योंकि महिलाओं की अपने अंदर की जो एक बात होती है, एक मन की बात होती है, उनके दिमाग में क्या चल रहा है, मन में क्या चल रहा है, उसे समझना कई बार बहुत मुश्किल होता है क्योंकि बहुत लंबे समय तक उन्हें बोलने की इजाज़त भी नहीं है, अपने आप को एक्सप्रेस करने का उनको मौका ही कभी नहीं मिला कि आ, महिलाओं को कोई इम्पोर्टेंस चूँकि नहीं मिली तो उनकी इच्छाओं को, ख्वाहिशों को भी तवज्जो नहीं दी गई। इसीलिए जब भी उनकी बातें रखना रखने की बारी आती है तो एक समय था जब महिलाओं को शायद अपनी बात अच्छे से एक्सप्रेस करना या तो नहीं आता था, और अगर एक्सप्रेस कर भी देती थी तो लोगों को उसे समझना नहीं आता था। तो इसीलिए ये थोड़ी सी एक एक गैप आ जाता है समझाने और समझने के बीच में। वही पॉइंट ऑफ व्यू एक अच्छे तरीके से जो एड्रान रीच हैं वो अपनी पोएम के थ्रू समझाती हैं ताकि हमें भी समझने में एक आसानी हो। ये बात मैं आपको इसलिए ज़्यादा बता रही हूँ स्टूडेंट्स क्योंकि इस पोएम में जिसका नाम है the trees, यहाँ पर ट्रीज़ या पेड़ सिर्फ पेड़ ना होकर एक तरीके से एक मेटाफर की तरह यूज़ किए गए हैं। यानी बेसिकली ट्रीज़ के माध्यम से एक महिला की, एक स्त्री के बारे में बताया गया है कि एक स्त्री की क्या इच्छा होती है, उसकी क्या डिज़ायर होती है, उसके मन में क्या भावना होती है जिसे अक्सर दूसरे लोग समझ ही नहीं पाते हैं। तो यहाँ इस पूरी पोएम में बात हो रही है कि किस तरीके से हम कोई पौधा जो है आ, कहीं किसी जंगल से उखाड़ कर ले आते हैं या कहीं से भी लाकर अपने घरों में लगा देते हैं, हम उन्हें एक सजावट के सामान की तरह इस्तेमाल कर रहे होते हैं, लेकिन जो पौधा होता है वो एक जीव है, मतलब उसमें वो एक लिविंग थिंग है, यानी आप उसको सामान की तरह नहीं ट्रीट कर सकते हैं। अगर उसे वो केयर, वो प्रोटेक्शन नहीं मिली जो उसे मिलनी चाहिए ज़िंदा रहने के लिए, तो वो सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा। यानी अगर घर के अंदर हो सकता है एक समय तक वो पनपे, उसे खाद मिल रही है, उसे सनलाइट मिल रही है, वो कुछ समय तक पनपेगा, लेकिन वो कहाँ तक पनप पाएगा? उसकी जड़ें फैलेंगी तो उसको उतनी जगह चाहिए, लेकिन घर में लिमिटेड जगह ही होती है, एक लिमिटेड स्पेस है, उसे ज़्यादा फैलने के लिए जगह नहीं है। इसीलिए एक पेड़ एक समय के बाद जो है इस तरीके से बढ़ रहा होता है कि वो अगर दीवार आ गई घर की या छत आ गई घर की, तो वो छत और दीवार को तोड़ तो नहीं सकता, लेकिन बढ़ता रहता है। तो ऐसा लगता है कि जैसे उस पेड़ की जो ब्रांचेस हैं या उसकी टहनियाँ हैं, पत्तियाँ हैं, जड़ें हैं, ऐसा लगता है मानो घर की दहलीज पर, घर के बरामदे को, घर की दीवार और खिड़कियों पर एक ज़ोर मार रही हूँ कि खोलो इन्हें और मुझे आज़ाद होने दो।
बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से एक स्त्री, एक औरत कई बार चाहती है कि मुझे इस कैद से बाहर निकलने दो, बाहरी दुनिया में जाने दो और देखने दो, बाहरी दुनिया में जाकर अपने आप को भी आजमाने दो, मैं भी कुछ करना चाहती हूँ, कुछ बनना चाहती हूँ और कुछ बनने के लिए मुझे भी पढ़ाई लिखाई करने की ज़रूरत है, एजुकेशन की ज़रूरत है, मैं भी बाहर जाके लोगों से मिलना चाहती हूँ, मैं भी अपनी सहेलियाँ फ्रेंड्स बनाना चाहती हूँ ताकि मेरी भी मेमोरीज़ बने, कुछ यादें बने, ताकि मेरे पास हर वक्त कुछ नया हो करने के लिए, सोचने के लिए। लेकिन मुझे एक ही दुनिया में कैद कर दिया है और वो है इस घर की चार दीवारें, इसकी छत। इस दीवारी में जब मुझे कैद कर दिया गया तो मेरे पास दुनिया से जो एक कनेक्शन जो है, जो मेरा टूट गया है, तो मेरे पास एक समय के बाद कुछ करने के लिए नया नहीं है। मैं वहीं की वहीं उसी एक दौर में, उसी एक सेम रूटीन के अंदर ही बंधती चली जा रही हूँ और घुटती चली जा रही हूँ। बिल्कुल जिस तरीके से एक पेड़ की जर्नी बताई गई है, उस पेड़ की जर्नी के थ्रू एक महिला की स्थिति बताने की कोशिश की गई है एड्रियान रीच द्वारा इस पोएम में। तो स्टूडेंट्स, इसके एक्सप्लेनेशन में तो मैंने इसे बहुत डिटेल में बताया है, अच्छे से समझाया है, होपफुली आपको ज़रूर समझ में आ गया होगा। summary के अंदर अगर आपने <laughs> एक्सप्लेनेशन का वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ देखिए, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही, रियल लाइफ में भी ये आप सभी के लिए समझना बहुत ज़रूरी है, राइट, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपकी एक सोच पर असर डालने वाली पोएम है। इसके अलावा summary को यहाँ पर हम क्विकली तो समझेंगे ही, इसके अलावा कुछ मेन पॉइंट्स हैं जिन्हें अच्छे से याद कर लीजिए ताकि एग्जाम्स में उन्हें समझने में और आंसर देने में आपके लिए आसानी रहे। चलिए सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेंजा में क्या होता है वो जानते हैं। The first stanza tells that forest is trees natural habitat, so the trees planted indoors start moving towards a forest to get freedom. अब पहले स्टेंजा में ये बताया गया है कि जो घर के भीतर जितने भी पेड़ पौधे हैं ना, जो हम जंगलों से लेकर आ गए हैं, वो पौधे जो हैं अब धीरे-धीरे घर से बाहर निकलकर जंगल की ओर जाना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि जंगल ही एक नेचुरल हैबिटेट है किसी भी पौधे का, किसी भी पेड़ का। जंगल में ही एक पेड़ अच्छे से पनपेगा, अच्छे से बढ़ेगा। अगर उसको वो नेचुरल हैबिटेट नहीं मिला, उससे वो नेचुरल जगह जो है, नेचुरल उसका वातावरण जो है वो छीन लिया गया और एक आर्टिफिशियल वातावरण बनाने की अगर कोशिश भी की गई तो भी वहाँ से वो, वहाँ पर वो इतना अच्छे से नहीं पनप पाएगा जितना किसी भी नेचुरल हैबिटेट में पनपेगा। The poem further talks about the destroyed forests that lack trees, birds, insects, sunlight hiding in shadows and life. अब हो ये रहा है कि ऐसा नहीं है कि घर के अंदर जब हम पौधे ले आते हैं तो हम उनकी रखवाली नहीं करते, ध्यान नहीं रखते, बिल्कुल रखते हैं, लेकिन हर चीज़ की अपनी एक जगह होती है। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि अगर चाय की केतली में हम शरबत डाल दें तो क्या ये सही है? बिल्कुल नहीं। इससे उस शरबत का टेस्ट तो ख़राब नहीं होगा, लेकिन उसकी उचित जगह चाय की केतली नहीं है। चाय की केतली को चाय की केतली किसी वजह से कहा जाता है, इजंट इट? हर चीज़ की अपनी एक जगह होती है, अगर वो जगह बदली जाए तो ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि वो जगह बेहतर होनी चाहिए। अगर कमज़ोर जगह पर उसे लाया जाएगा तो वो चीज़ जो है पनपेगी नहीं और ज़्यादा या तो ख़राब हो जाएगी या मुरझा जाएगी। पेड़ों के साथ भी वही हो रहा है। अगर आप उन्हें जंगल से निकाल के घरों में लाओगे तो वो पनप नहीं सकते। इसीलिए एक तरीके से जो पोएट हैं वो ये बताने की कोशिश कर रही हैं कि बाहर जाने की, बाहर जा रहे हैं ट्रीज़ जो हैं, so the trees planted indoor start moving towards a forest. यानी यहाँ ये कह रही हैं कि जो पौधे जो हैं, जो घरों के अंदर हैं, वो पौधे फॉरेस्ट की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये कहने का अर्थ ये नहीं है कि वो बस उनके कोई पैर निकल आए हैं और अब वो वहाँ चल कर जा रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। पेड़ चल नहीं सकते हैं, चल फिर नहीं सकते, लेकिन बेसिकली समझाने का मीनिंग यहाँ पर ये है कि जिस तर, कि पेड़ इस जिस तरीके से फैल रहे हैं, जिस तरीके से आ, उनको और बढ़ने की और फैलने की जगह नहीं मिल रही है, तो ऐसा लग रहा है कि खिड़की दरवाजे के तोड़ के बाहर निकल जाएंगे। तो ऐसा लग रहा है मानो अपनी ये जो सरहदें, अब ये जो बाउंड्रीज़ है ना, इन्हें तोड़कर बाहर जाना चाहते हैं और चाहते हैं कि वो वापस उन्हीं जंगलों में चले जाएं जहाँ से हम उन्हें लेकर आ गए हैं। यहाँ पर इसको एक महिला से भी कंपेयर करने की कोशिश करें स्टूडेंट्स की, इस महिलाएं भी इसी तरीके से अच्छे घर में रहती हैं, आलीशान घर में, सारे उसके पास फैसिलिटीज़, सुख सुविधाएं सब कुछ होते हुए भी वो खुश क्यों नहीं है? क्योंकि उसे जो चाहिए, जो कि है एक किस्म से आज़ादी, वो आज़ादी उसे नहीं मिल रही। और आज़ादी कभी भी दी नहीं जाती, आज़ादी हमेशा पाई जाती है। इसका मतलब ये है कि अगर कोई सामने वाला आपको ऑर्डर देता रहे कि आप ये करो वो करो, तो वो आज़ादी नहीं होती, इट्स नॉट अ फ्रीडम. इसका मतलब ये है कि मुझे ये आज़ादी होनी चाहिए, ये फ्रीडम होनी चाहिए कि मैं अपने डिसीजंस खुद ले सकूं। एटलीस्ट एक पॉइंट के बाद, एक उम्र के बाद तो मुझे अपने फ़ैसले खुद लेने की इजाज़त होनी ही चाहिए। ये एक जिस तरीके से एक ट्री को ये अधिकार नहीं होता है ना कि वो अपने आप से मना कर दे कि नहीं मैं तो जंगल में ही रहूँगा, मुझे कहीं काट कर मत लेकर जाओ, ट्री नहीं बोल सकता। फी, फीमेल्स जो हैं वो भी एक समय तक नहीं ही बोल पाती थी। और जिस तरीके से ट्रीज़ कोशिश कर रहे हैं कि चल फिर कर तो जा नहीं सकते, किसी तरह बाहर निकलने की कोशिश करना चाहते हैं, उसी तरह फीमेल्स भी बाहर निकलने की कोशिश करना चाहती हैं और जाना चाहती हैं। जिस जंगल में एक समय था जो जंगल इतना हरा भरा रहता था, जहाँ जब भी देखो हर वक्त चिड़ियों की चहचहाट सुनाई देती थी, कभी किसी पक्षी की आवाज़ सुनाई देती थी, कभी कुछ कीड़े इनकी भी आवाज़ सुनाई देती थी, तो वो एक चहल पहल लगती थी। होता है, ये भी हो सकता है कि वो चीज़ हमें बहुत ख़तरनाक भी लगे, कई बार हम परेशान भी हों, लेकिन ये बिल्कुल उस तरीके से स्टूडेंट्स की अगर ये सब कुछ नहीं रहा तो जंगल ख़त्म ही हो जाएगा, जो कि ठीक नहीं।
जैसे हम अगर मैं अगर आपको एग्जांपल दूँ छोटे बच्चों का, तो छोटे बच्चे आसपास होते हैं या जिनके घरों में छोटे बच्चे हैं, कई बार हम परेशान नहीं हो जाते कि जब देखो शैतानी करते रहते हैं, जब देखो कभी ये कभी वो, कभी रोते रहेंगे, कभी कुछ कर, शैतानियाँ करते रहते हैं, है ना, हर वक्त ये ऐसा लगता है। लेकिन जब भी अगर गर्मियों की छुट्टी में जब बच्चे नानी घर चले जाते हैं तब हम उन्हें काफ़ी मिस करते हैं, तब हम उन्हें घर में काफ़ी सन्नाटा सा लगता है कि देखो कितनी शांति हो गई, ऐसा लगता है जैसे मन ही नहीं लग रहा हो। ये बहुत फैमिलीज़ में होता है और उन लोगों को ज़रूर मेरी ये बात समझ में आएगी जिनके घर में ये होता है कि जब उन उनके घर में कोई छोटे बच्चे हैं और वो कहीं बाहर चले गए हैं काफ़ी लंबे समय के लिए, तो काफ़ी मिस करते हैं उन्हें। जंगल भी बिल्कुल ऐसा ही हो जाता है, एकदम जहाँ पर एक तरीके से एक सन्नाटा सा छा जाता है, ठीक है, और बिल्कुल भी एक मन सा नहीं लगता वहाँ जाकर, एकदम खालीपन सा हो जाता है। वो सिर्फ इसलिए क्योंकि अब चिड़ियों के बैठने के लिए टहनियाँ नहीं बची, क्योंकि वो टहनियों को तो तोड़ तोड़ कर उन पेड़ों को काट काट कर हम हमारे घरों में लेकर आ गए हैं और इन पक्षियों को हम एंट्री नहीं देते। हम जो अटखेलियाँ जानवर या कीड़े मकोड़े किया करते थे, इन पर एक टहनी से तोड़ दूसरी टहनी पर जाते थे कूद के, वो सब तो हमने ख़त्म ही कर दिया। तो इसीलिए जो जंगल है, जो एक्चुअल में काफ़ी हैपनिंग जगह हुआ करती है, उसको एकदम हमने ख़राब कर दिया है, ख़त्म करने पर आ गए हैं। The poet has used trees as a metaphor to explain how humans have destroyed the forest. The poet feels that the empty forest will be full by morning with the trees moving. इसका ये मतलब है, मेटाफर की तरह यूज़ करा है किसी एक तो फीमेल को दिखाने के लिए और ये बताने के लिए भी कि किस तरीके से हम तो एक, और ये दूसरा ये बताने के लिए किस तरह ह्यूमंस ने, इंसानों ने जंगलों को तबाह कर दिया है। उसी तरह अगर औरतों को भी, फीमेल्स को भी अगर नहीं पनपने दिया गया, आगे बढ़ने का मौका नहीं मिला, तो हमारा समाज भी आगे तरक्की नहीं कर सकता। एक बहुत बड़ा फैक्ट है स्टूडेंट्स, कोई भी समाज या कोई भी परिवार उतनी ही तरक्की करता है जितनी तरक्की उस समाज या परिवार की महिलाएं करती हैं। अगर महिलाओं की सोच प्रोग्रेसिव होती है या बढ़ोतरी की होती है, जिस महिला की सोच बढ़ोतरी की ओर होती है वो परिवार भी बढ़ोतरी करता है और वो समाज भी बढ़ोतरी करता है। और ये सिर्फ कहने भर की बात नहीं है, ये बात एक फैक्ट बात है। ये इसीलिए महिलाओं को पढ़ाना लिखाना बहुत ज़्यादा आवश्यक है ताकि वो एक पॉइंट ऑफ व्यू समझने की कोशिश कर सकें, एक पॉइंट ऑफ व्यू, नए नए पर्सपेक्टिव्स जो आते हैं उन्हें अंडरस्टैंड कर सकें। और अब धीरे धीरे यही जो पेड़ हैं या महिलाएं हैं वो धीरे धीरे बाहर निकलने की कोशिश कर रही हैं। अब पेड़ तो एक्चुअल में चल के बाहर जा नहीं सकते हैं, कोशिश कर रहे हैं कैसे, अपनी ब्रांचेस को फैला रहे हैं, बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। उसी तरह औरतें भी जो हैं धीरे धीरे अब अपना कदम बाहर निकालने की कोशिश कर रही हैं और बाहर का जो एक दुनिया है उसे भी देखकर उसे एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रही हैं। ये हिंदी अनुवाद ही है स्टूडेंट्स, जिसमें यही बताया गया है कि किस तरीके से ये ज़रूरी है कि हर व्यक्ति, चाहे महिला हो या पुरुष हो, छोटे बड़े कोई भी हो, उन्हें आज़ादी से रहने का तो अधिकार है ही, उसके अलावा ये अधिकार भी है कि वो आगे बढ़ें और नई नई चीज़ें सीखें ताकि बढ़ोतरी हो सके। दूसरा, बढ़ोतरी होने का ये मतलब नहीं है, एडवांसमेंट्स का ये मतलब नहीं है कि हम जंगलों को काटने लग जाएं। एडवांसमेंट्स का मतलब ये है कि हम हमारे नेचर को और बखूबी समझ सकें और उसकी वैल्यू समझ सकें, कीमत समझ सकें। कभी भी ये मतलब नहीं होता बढ़ोतरी करने का या प्रोग्रेसिव होने का या एडवांस्ड होने का कि हमने इतने जंगल काट दिए, बिल्कुल भी नहीं। इनफैक्ट आप तभी प्रोग्रेसिव हो सकते हैं जब आपको ये वर्थ समझ में आ जाएगी, इन जंगलों की एक वैल्यू, एक कीमत समझ में आ जाएगी। या अगर मैं छोटा सा उदाहरण भी दूं कि जिस समय हमें ये समझ में आ जाता है कि कचरा, चाहे घर हो या कोई सड़क हो, हमें सड़क पर कचरा नहीं फेंकना चाहिए, ये बात जब हमें अपने आप से एक बार समझ में आने लग जाती है, बिना किसी के सिखाए जब हमको ये एक हैबिट में आ जाती है, जैसे सुबह उठकर हम ब्रश करते हैं वो एक हैबिट का हिस्सा है, उसी तरीके से ये हैबिट बन जाती है कि कचरे को डस्टबिन में ही फेंकना है, वो जो है उसे कहा जाता है प्रोग्रेसिव। ठीक है, वो असली मायने में सही प्रोग्रेसिव है। अगले स्टेंजा में बात हो रही है, the second stanza tells how the trees work throughout the night to achieve their freedom mission. They work all night to move through cracks on the veranda floor. अब यहाँ बेसिकली बात हो रही है कि किस तरीके से सारी रात जो है ट्रीज़ मेहनत करते हैं। अब यहाँ बेसिकली ट्रीज़ की ग्रोथ को लेकर बात हो रही है। जब ट्री ग्रो होने लगते हैं और बड़े होने लगते हैं तो उनकी जो जड़ें हैं वो भी फैलती हैं। अब यहाँ पर बात आ रही है कि जैसे जैसे उनकी जड़ें फैलती हैं तो ट्री की जड़ जो होती हैं और कुछ पेड़ों की जड़ जो है वो तो बहुत ही मजबूत होती है। तो अगर आपने अपने आंगन में कोई ऐसा पेड़ लगाया है जिसकी जड़ें बहुत फैलती हैं, बहुत मजबूत हैं, तो उस आंगन के फर्श में भी दरारें आ जाती हैं। उन दरारों को एड्रियान रीच बोल रही हैं कि वो दरारें इस चीज़ का एक संकेत है कि ये पेड़ आपके घर से, आपके बरान-, वरांडा से या बरामदे से, आंगन से दूर जाना चाहता है। ये क्रैक्स तक आ गई, ये क्रैक्स दिखाता है डिसएंगेज, डिसएंगेज कि अपने आप को आपके आंगन से छुटकारा दिलाना चाहता है ये पेड़। The leaves pressure glass to break through the ceiling. जो, आ, पत्तियां हैं वो भी इस तरीके से, जो शीशे पर इस तरीके से हैं कि मानो उस शीशे को और जो छत है, सीलिंग छत, उसको तोड़कर बाहर निकलना चाहती हूँ। क्यों? क्योंकि फैलने की जगह तो मिल नहीं रही है और ग्रोथ हो ही रही है, तो ऐसा लग रहा है एक ही एक जगह इकट्ठी होती जा रही है और एक जोर लगा रही है, प्रेशर लगा रही है कि किस तरीके से ये शीशा टूट जाए और हम बाहर निकल जाएं।
The and the small twigs stiffen due to continuous pressure exertion. The long branches have shrunk due to the cramped space. The trees move slowly away from home and look like newly discharged patients from the hospital. इसका मतलब ये है स्टूडेंट्स की जो छोटे छोटे जो टहनियाँ हैं उनके साथ भी यही हो रहा है कि उनको फैलने की, बढ़ने की जगह नहीं मिल रही है, और जो बड़ी बड़ी ब्रांचेस हैं उनको भी कम जगह होने के कारण वो भी ऐसे सिकुड़ने सी लगी है, बड़ी बड़ी ब्रांचेस भी सिकुड़ने लगी है। तो ऐसा ही लगता है कि मान लो सब तोड़ ताड़ के बाहर निकलना चाहती हूँ। The trees move slowly away from the home and look like newly discharged patients from the hospital. यानी यहाँ ऐसा लगता है कि जो टहनियाँ या पत्तियाँ उस घर से बाहर या खिड़की से बाहर निकलने में सफल हो गई हैं, उन्हें देखकर ऐसा लगता है मान लो अभी-अभी कोई मरीज़ को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मिला हो, यानी कोई भी ऐसा पेशेंट जिसे है ना डिस्चार्ज मिलता है तो उसे एक तरीके से ऐसा लगता है जैसे उसे सांस आ गई हो, थैंक गॉड। लेकिन उसकी एक हालत कैसी रहती है, वो आधे होश और आधी बेहोशी में रहता है, एकदम लहराता हुआ सा कि मतलब उसको होश ही नहीं है क्या है, लेकिन बस एक ही चीज़ दिखाई दे रही है कि मैं इस क्लिनिक के बाहर कब निकलूंगा, इस हॉस्पिटल के बाहर कब निकलूं। They, just like the patients, get confused while moving to the clinic door. They cannot believe that they are approaching their natural habitat. मतलब काफ़ी दिनों के बाद जब हम अपने घर लौट रहे होते हैं, अगर कोई हॉस्पिटलाइज्ड काफ़ी दिनों बाद घर लौट रहा होता है ना, तो बहुत ज़्यादा खुशी भी होती है और यकीन सा नहीं आ रहा, आ रहा होता कि थैंक गॉड वो दिन क्या सचमुच आ गया जब मैं अपने घर लौट रहा हूँ और जब मैं वापस अपने घर पे पहुँच जाऊँगा और अपने घर में, अपने हैबिटेट में, अपने उस कंफर्ट जोन में वापस आ जाऊँगा। और ये कंफर्ट जोन जो है, ये कंफर्ट जोन जो ट्रीज़ का है वो क्या है, उनका फॉरेस्ट। तो ये यही बेसिकली बात हो रही है कि वो बाहर जा रहे हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि मानो मैं भी अब किसी हॉस्पिटल से, किसी कैद से बाहर निकला हूँ और जल्द से मैं अपने, जल्द से जल्द अपने नेचुरल हैबिटेट, अपने जंगलों में पहुँच जाऊँगा। ये है इसका हिंदी अनुवाद जिसमें यही बताया जा रहा है कि कितना ज़्यादा आतुर है, उत्सुक हैं ये सारे पेड़ पौधे घर से बाहर निकलकर अपने जंगल में जाने के लिए, क्योंकि इनकी सही जगह वही है, इनका जंगल। तो स्टूडेंट्स यहाँ यही बात हो रही है कि जो पेड़ पौधे हैं उनकी भी एक नेचुरल जगह है, उनकी एक सही जगह है, उन्हें वहीं ही होना चाहिए। उसके अलावा उन्हें वहाँ अप, उन्हें अपनी जगह से कभी भी हिलाना नहीं चाहिए, वरना वो जो पेड़ हैं कभी भी उस तरीके से नहीं पनपेंगे जिस तरीके से पनपते हैं। अपने थर्ड स्टैंजा को देखते हैं। The third stanza talks about the poet who sits inside her house on the veranda writing long letters while keeping the doors open. इस थर्ड स्टैंजा में जो है एड्रियान रीच बात कर रही हैं खुद को लेकर कि वो जब बरामदे में अपने घर के आंगन में बैठकर लंबी लंबी चिट्ठियाँ लिख रही हैं, ठीक है, उन चिट्ठियों में क्या बात कर रही हैं वो, और दरवाजे जो है उसने खुले रख रखे हैं। In the letters, she hardly mentions the departure of the trees to the empty forest. Yet at night time and with the moon shining in the sky, the poet can smell the odor of the leaves and lichen moving towards her. The smell of the trees reaches her in a way similar to a voice reaching a room. अब यहाँ पर क्या हो रहा है, इसको समझाने के लिए मैं आपको एक आपके लिए हिंदी अनुवाद यहाँ लगा देती हूँ। बेसिकली हो ये रहा है कि यहाँ पर अपने घर के दरवाजे खोलकर बरामदे में एड्रियान रीच बैठी हुई हैं और एक चिट्ठी लिख रही हैं, एक लेटर लिख रही हैं, और इस लेटर में उन्होंने ये जो पौधे हैं जो घर से बाहर निकलना चाहते हैं उनके बारे में कोई बात नहीं की, उनके बारे में वो कुछ मेंशन नहीं कर रही हैं, वो सिर्फ अपनी ही धुन में अपनी ही कुछ बात लिखे जा रही हैं। लेकिन जब वो ये लेटर लिख रही हैं उसी समय धीमी भीनी भीनी सी उन्हें खुशबू एक आ रही है, एक महक सी आ रही है। ये महक किसकी है? ये महक उन पे, पेड़ पौधों की पत्तियों की है और लिशन की है। लिशन क्या होता है? एक तरीके की काई या फंगस जो कई बार पत्तियों पे या पेड़ के तने पे जम सा जाता है, उसकी भी एक ना भीनी भीनी सी एक महक होती है अलग सी ही, ठीक है। वो महक, वो फंगस की सी जो महक एक होती है, काई की महक जो होती है, वो महक उन्हें आ रही थी। तो जब वो लेटर लिखते हुए उन्हें महक आई तो उस महक में उन्हें ऐसा फील हो रहा था जैसे कि ये पत्तियां और ये टहनियाँ कुछ बोल रही हों, और क्या बोल रही हूँ कि हमें यहाँ से निकलने दो। अब आप मुझे बताइए, पूरे जो पोअम है उसके अंदर ट्रीज़ की ही बात हो रही है, लेकिन जब एड्रियान रीच का कैरेक्टर इसमें आया तब वो अपने लेटर के अंदर पेड़ों की कोई बात नहीं कर रही हैं, वो सिर्फ ये बता रही है कि मुझे एक महक आई। क्यों बात नहीं कर रही हैं? क्योंकि यहाँ बेसिकली ये बताया जा रहा है कि जो एड्रियान रीच हैं या और जो पेड़ हैं वो एक साथ इस घर के बाहर निकलकर बरामदे में आ चुके हैं, उन दीवारों को तोड़कर बाहर आ चुके हैं, ठीक है। और बाहर आकर क्या करने की कोशिश की जा रही है कि वो अपने मन की एक बात लिख रही हैं। इस वक्त ये जो एड्रियान रीच हैं वो अपने मन की बात, अपने भावों को एक्सप्रेस कर रही हैं खुलकर, कि कोई रोकने टोकने वाला नहीं है, यानी घर की दहलीज के बाहर है, आंगन में है, लेकिन बाहर है और अपने बात कहने की कोशिश कर रही है। और इसी समय पेड़ के साथ भी क्या हो रहा है, वो दीवारों के, घर के दीवार तोड़कर बाहर आ गए हैं, आंगन में ही है, ऐसा नहीं कि कहीं चलकर भाग गए हैं, इनकी जड़ें अभी भी घर के अंदर ही हैं लेकिन बाहर आ गए हैं, जैसे एड्रियान रीच बाहर आ गई हैं। और जिस तरीके से एड्रियान रीच अपने मन के भाव को प्रकट कर रही हैं पेपर पर, ये जो पेड़ पौधे हैं इनकी एक महक, काई की महक, पत्तियों की महक अब फैलने लगी है, यानी ये भी अपने भाव ही प्रकट कर रहे हैं एक तरीके से। तो पेड़ और एड्रियान रीच, या एक महिला कहना चाहिए, ये महिला और एक पेड़ दोनों ही जैसे ही घर से बाहर निकले अपने भाव प्रकट कर पा रहे हैं। जब घर के अंदर थे तो ये महसूस नहीं हो रहा था। क्यों? क्योंकि आप जब कभी भी एकदम अंदर किसी पेड़ पौधे को इस तरीके से पनपाते हैं या पौधे उगाते हैं ना, तो उनकी खुशबू जो थोड़ी सी खुशबू जो होती है वो वहीं उसी जगह पर सीमित होकर रह जाती है, वो फैलती नहीं है। वो फैलेगी तभी जब वो दीवार से बाहर, वो घरों के बाहर निकलेगी, उस चार दीवारी के बाहर निकलेगी, राइट। उसी तरीके से अगर आप किसी इंसान को भी चार दीवारी में रख दोगे तो उसकी प्रतिभा कैसे फैलेगी? उसकी प्रतिभा, उसका टैलेंट तभी सबके सामने आएगा और तभी टैलेंट और भी ज़्यादा बेहतर होगा और भी ज़्यादा बढ़ेगा जब वो चार दीवारी से बाहर निकलेगा। तो यहाँ ये जो महक है ना, ये जो स्मेल की बात हो रही थी, वो स्मेल जो है कहीं ना कहीं टैलेंट, एक स्त्री के टैलेंट के साथ कंपेयर किया गया है स्टूडेंट्स, कि जिस तरीके से टैलेंट फैलने के लिए आपको घर से बाहर निकलने की ज़रूरत होती है, उसी तरीके यहाँ घर से बाहर सिर्फ उस बाउंड्रीज़ को मत समझिए, हर उस चीज़ को समझिए जो आपको रोक रहा है, कोई भी चीज़ हो वो चाहे। वरना आजकल जैसे ऑनलाइन का ज़माना है, स्मार्टफोन्स आ गए हैं, ठीक है, पूरी दुनिया सिमट कर फ़ोन में आ गई है, इनफैक्ट स्मार्ट वॉचेस में आ गई है। तो ऐसा नहीं है कोई प्रतिभाशाली इंसान हो तो बिल्कुल वो काम कर सकता है, लेकिन अपॉर्चुनिटीज़ चाहिए, मौके चाहिए, वो साधन चाहिए जिनकी वजह से आप ये कर सकते हो। बैठे बिठाए तो नहीं कर सकते ना, जब वो साधन ही आपको नहीं मिल रहे हैं अगर, तो आप कैसे कुछ करोगे? तो वो फ्रीडम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उस फ्रीडम का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप आगे बढ़कर कुछ कर सकते हैं। ये है हमारा लास्ट स्टैंजा जो कह रहा है कि in the last stanza the poet listens to the whisper of the trees leaving the house. यानी ये जो, ये जो पोएट है ये उसी विस्पर, विस्पर क्या होता है, काना फूसी, ठीक है, फुसफुसाना। तो जो सरसराहट की आवाज़ है पत्तियों की, उसे काना फूसी का नाम यहाँ दिया गया है, विस्पर का यहाँ पर नाम दिया गया है कि उनकी काना फूसी ना मेरे कानों में और मेरे सर में अभी भी गूंज रही है। और क्या है कि हमें यहाँ से बाहर निकलने दो, हमें यहाँ से बाहर जाने दो। ये बात सिर्फ एक महिला ही समझ सकती है, ये पुरुष को नहीं समझ में आ रही है। इसीलिए एड्रियान रीच ने यहाँ पर एक फ़ीमेल को ही, अपने आप को ही दिखाया है कि मुझे उनकी विस्पर जो है वो बात समझ में आ रही है, क्योंकि मुझे, मैं भी तो एक तरीके से तुम्हारी तरह कैद ही हूँ। तो जिस तरीके से तुम्हार, तुम एक फुसफुसा रहे हो ना कि तुम्हें यहाँ से बाहर निकलना है, तुम्हारे इस भाव को मैं भी समझ रही हूँ कि मुझे भी यहाँ से बाहर निकलना है। The trees manage to reach the empty forests the next day and silence occurs in the house. The poet then hears the sound of glass breaking. The glass breaks as the trees as the trees move in a hurry. They fall on each other in this process. The trees feel the fast blowing wind that comes to meet them.
Length of the trees makes the moon break into pieces like a mirror. Now the moon seems like a crown fitting on the head of the oak trees. यहाँ इसका बेसिकली मतलब है कि जब उसने ये आवाज़ सुनी तो उसी समय आपकी पोएम के अंदर एक वर्ड आता है लिसन। ये लिसन में ये बेसिकली क्या बोल रही हैं, बोले अरे सुनो, देखो उन्होंने शीशा तोड़ दिया, खिड़की तोड़ दी, तोड़ दी वो सारी दीवारें। इसका ये मतलब है कि किस बाहर निकलने के लिए जब उन्होंने ज़ोर लगाया पेड़ पौधों ने तो कुछ खिड़कियां टूट गई होंगी जिससे ब्रांचेस बाहर निकल गई। तो इस तरीके से जब ये लोग बाहर निकले, पेड़ पेड़ की बात हो रही है, जिस तरीके से पेड़ पौधे जो हैं थोड़े से बाहर निकल गए, बाहर निकले तो उनकी ये जो ब्रांचेस है ना, जो चांद था, जो पहले बाहर का वातावरण बिल्कुल सन्नाटेदार था, चांद भी एकदम साफ क्लियर दिखाई दे रहा था, लेकिन उतना खूबसूरत नहीं लग रहा था। लेकिन जैसे ही ये जो बाहर निकले, ये पेड़ पौधों की जो टहनियाँ हैं, जो ब्रांचेस हैं बाहर निकली, तो कुछ ब्रांचेस उस मून के सामने, चांद के सामने आ गई और ऐसा लग रहा था जैसे उसे और अच्छे से सजा दिया हो। ऐसा लग रहा था कि एकदम प्लेन सा ग्लास है, लेकिन अब उसमें थोड़े से क्रैक्स आ गए हैं। तो ये क्रैक्स आ गए तो ये देखा जाए तो ये एक ब्यूटीफाई हो रहा है और भी सुंदर हो रहा है, ख़राब नहीं हो रहा है। तो उस चांद को सजा दिया हो और उसी तरह ओक ट्री जो है उसकी जड़ें बहुत बड़ी होती हैं और उसे बहुत बढ़िया जो है फर्नीचर्स बनाए जाते हैं। उसी ब्रांच पर ऐसा लग रहा हो कि वो ब्रांचेस ने तो मिर-, चांद के जो मिरर जैसा लग रहा था उसमें क्रैक्स ला दिए हों और मानो चांद जो है इस ओक ट्री पर एक क्राउन या एक ताज की तरह सज गया हो। तो यही बताया जा रहा है कि जो ओक ट्री की जो ब्रांचेस हैं ना, किस तरीके से ओक ट्री की ब्रांचेस और चांद जो है आपस में एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं कि एक ने ब्रांचेस ने चांद को सुंदर बना दिया उसमें वो डिज़ाइन सा करके, क्योंकि जब चांद के सामने कुछ टहनियाँ कुछ पत्तियाँ आती हैं तो they look, it looks beautiful, the scene looks beautiful, बहुत ही सुंदर नज़ारा होता है। और दूसरी तरफ से देखो, दूसरी एक दूसरे नज़रिए से देखो तो ऐसा लगता है मानो उस पेड़ के ऊपर जो चांद नज़र आ रहा है, ऐसा लगता है कि वो एक राजा के या राजा रानी के ऊपर एक मुकुट की तरह सजा हुआ हो। तो ये बहुत ही सुंदर और दिलचस्प एक सीन होता है। तो यही है कि जब पौधे हैं वो अगर बाहर, अगर जैसे सड़कों के किनारे भी पौधे लगे रहते हैं, अगर वो ना रहें, जंगलों में जो पौधे हैं अगर वो ना रहें, या जहाँ भी पौधों को होना चाहिए वास्तव में वो वहाँ ना रहें, तो वो जो एक नेचुरल ब्यूटी है वो ख़त्म हो जाती है ऑलमोस्ट। तो चांद भी है बहुत सुंदर कहा जाता है, अगर किसी की सुंदरता की तारीफ़ करनी हो तो हम यही बोलते हैं कि चांद सा चेहरा है, लेकिन वो चांद भी अपने आप में अधूरा होता है अगर ये जो नेचुरल ब्यूटी के जो दूसरे हिस्से होते हैं ना, जैसे पेड़ पौधे चिड़ियाँ, ये सब नहीं अगर होंगे तो अकेला चांद भी सुंदर नहीं लगता, अच्छा नहीं लगता।
उसी तरीके से फीमेल की भी बात है कि अगर एक स्त्री को सिर्फ अच्छे अच्छे कपड़े और मेकअप, सजने धजने का सारा श्रृंगार का सामान दे दिया और वो बस एक अच्छी सुंदर सी गुड़िया बनकर बैठ गई, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर उसमें कोई टैलेंट है और आप अगर उस टैलेंट को नहीं निखार सकते, उस टैलेंट को अगर सपोर्ट नहीं कर सकते, उसे इमोशनल सपोर्ट अगर नहीं दे सकते हो, तो चाहे उसे दिखने में कितना भी सुंदर बना लो, लेकिन वो कभी भी अंदर से खुश नहीं हो पाएगी। तो इसीलिए ज़रूरी है, जैसे पेड़ पौधों की अपनी एक रिक्वायरमेंट है, उसी तरीके से औरतों की भी होती है कि उनकी भी प्रतिभा को, उनको रोको नहीं, उनकी भी प्रतिभा को सपोर्ट की ज़रूरत है और उसे बाहर निकलने की, उसे फैलाने की ज़रूरत है। आई होप स्टूडेंट्स, ये जिस तरीके से इन ट्रीज़ को एक मेटाफर की तरह यूज़ किया गया है, सबसे पहले तो एक बहुत ही कमेंडेबल जॉब है जो एड्रियान रीच ने यहाँ किया, बहुत ही बढ़िया तरीके से ये कंपैरिजन किया है, मेटाफोरिकली ये एक्सप्लेन किया है। और ये हर किसी को, ऐसा नहीं कि सिर्फ जो फीमेल्स हैं या सिर्फ जो फीमेल स्टूडेंट्स हैं बस वही इस चीज़ को समझें, हर एक इंसान, हर एक स्टूडेंट जो है इस बात को समझने की कोशिश करनी चाहिए कि हर इंसान की अपनी एक रिक्वायरमेंट होती है कि कोई सामने वाला उसको अंडरस्टैंड करे, उसकी रिक्वायरमेंट को अंडरस्टैंड करे। जैसे अभी आपको अगर पढ़ना है तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ बॉयज़ को ही ज़्यादा पढ़ना होता है या उनको उस टाइम पे ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। एक किसी लड़की को भी, किसी फीमेल स्टूडेंट को भी उस वक्त अपने फैमिली से उतना ही सपोर्ट चाहिए जितना किसी मेल स्टूडेंट को चाहिए, राइट। वो भी चाहेगी कि मेरे पेरेंट्स अंडरस्टैंड करें कि हाँ मेरे एग्ज़ाम्स हैं या मेरे बोर्ड एग्ज़ाम्स हैं या मेरा कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, उसे अंडरस्टैंड करें, राइट। ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोग अगर अपने अंदर ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे स्टूडेंट्स, तो आप ही फ्यूचर होने वाले हैं। हमारी जो करंट जनरेशन है वो ही हमारा फ्यूचर तय करती है। तो आप अपने अंदर ये अंडरस्टैंडिंग ज़रूर डेवलप करें, इतना मैच्योर और समझदार ज़रूर बने कि हर किसी व्यक्ति को समान अधिकार मिलने चाहिए, राइट। आई होप आपको ये पोम, इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो और आज की जो summary का वीडियो है ये बिल्कुल पसंद आया होगा और ये पोम जो है अच्छे से क्लियर हो गई होगी। और ये वीडियो यहीं पर एंड होता है। अगर स्टूडेंट्स इसके एक्सप्लेनेशन या किसी भी तरीके की कोई भी डिटेल में किसी भी तरीके का कन्फ्यूजन है, डाउट है, आप कमेंट सेक्शन में हमेशा की तरह कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं बिल्कुल आपके डाउट्स को क्लियर करूंगी। इसके अलावा अब मैं बता दूं आपको कि आपको ये वीडियो लाइक तो करना ही करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है और अगर Magnet Brains Hindi को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करना है तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये आपके लिए लेकर आता है हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ साथ ये सभी टॉप कोर्सेज, वो भी एकदम free of cost, from class seventh to class twelfth सभी कोर्सेज ये जो आपके सामने हैं, CBSE board, UPMP Bihar board, ये सब अवेलेबल हैं फ्री ऑफ फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी आपको कुछ भी पे इसका नहीं करना है। ऑलराइट, इसके अलावा ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स दिए गए हैं, उन्हें चेक कर सकते हैं, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी।
और आप www.magnetbrains.com पर भी विज़िट कर सकते हैं, जहां पर आपको ये सभी वीडियोस जो हैं ईजीली अवेलेबल हो जाएंगे। वहां पर भी सभी के सभी वीडियोस हैं। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक या ट्विटर पे, जहां पे चैनल से रिलेटेड सभी लेटेस्ट अपडेट्स मौजूद रहती हैं। अब स्टूडेंट्स अपनी तैयारी एकदम पक्की रखें, डाउट होने पर मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ लें और अपना ध्यान रखें। Take care, see you soon and thank you so much.